राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। स्थायी लक्ष्मी प्राप्ति के लिए अगहन महीने की बृहस्पतिवार के दिन माँ लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना की जाती है। इस पूजा में घट स्थापना अत्यंत आवश्यक होता है और माँ लक्ष्मी को घट के स्वरूप में ही पूजन की जाती है। आइए देख लेते हैं कि बहुत ही सरल विधि से हम कैसे पूजा कर सकते हैं। माँ लक्ष्मी को लाल कलर बहुत प्रिय होता है, इसीलिए कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा लाल कलर का व्यवहार करने के लिए। मैंने यहाँ पे एक चौकी बिछा लिया है, एक पटला ले लिया है, इसके ऊपर मैंने लाल कलर बिछा के फूलों से सजा लिया है। माँ लक्ष्मी की साफ सफाई और सौंदर्य बहुत प्रिय होता है, तो कोशिश करें चीज़ों को बहुत भव्य और सुंदर तरीके से रिप्रेजेंट करने के लिए। मैंने एकदम सरल विधि से आपको यहाँ पे पूजा करके दिखाया है। इसके बाद चावल के आसन देके मैंने एक दीपक की स्थापना किया है और उसके बाद दो जगह मैंने चावल के आसन लगाएंगे, एक जगह घट स्थापना करेंगे और एक जगह हमारे विघ्नहर्ता भगवान श्री गणेश जी की स्थापना करेंगे। बिना गणेश जी की पूजा के कोई भी पूजा संपूर्ण होता ही नहीं है। इसके बाद देखिए घट में आप चाहे तो पीतल का ले सकते हैं, तांबे का ले सकते हैं, चांदी का ले सकते हैं और अगर ये सब नहीं है तो आप मिट्टी का भी ले सकते हैं। लेकिन स्टील या तो फिर लोहे का व्यवहार माता लक्ष्मी की पूजा में बिल्कुल भी नहीं किया जाता है, तो इस बात का ध्यान रखें। इसके बाद देखिए घट के गंठ कंठ में आपको एक मौली बांध लेना है और घट के ऊपर रोली से इस तरह से हमें स्वास्तिक बनानी है। आप चाहे तो इसमें ओम लिख सकते हैं, श्री लिख सकते हैं या तो फिर स्वास्तिक बना सकते हैं। माँ लक्ष्मी की स्वरूप माना जाता है इस घट को और इन्हीं की पूजा जो किया जाता है। गुरुवार के दिन हम इस घट का स्थापना करते हैं और शुक्रवार के दिन सवेरे पूजा करने के बाद इस घट को उठाते हैं, ठीक है, चौकी हटाते हैं। इसके बाद देखिए थोड़ा सा घट में हम गंगा जल डालेंगे और इसके बाद जो है ना शुद्ध साधारण जल से हम पूरे घट को कंठ तक भर देंगे। कंठ तक इस तरह से भरेंगे और अगर आपका जो घट छोटा सा है या बड़ा है देख लीजिएगा आप तो, लेकिन घट पूरा भरा होना चाहिए। इसके बाद आप 5 या 7 आम के पत्ते ले लीजिए, अशोक के पत्ते ले सकते हैं, पान के पत्ते भी ले सकते हैं। तो 5 या 7 यानी कि बिजोड़ संख्या में हमें पान के पत्ते लेनी है और इसमें रोली से मैंने यहाँ पे टीका कर दिया है। घट के अंदर डालने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए, तो सबसे पहले देखिए एक हल्दी के गांठ हमें ज़रूर लेनी है। 1 रुपया का एक कॉइन आप ले लीजिए, एक सुपारी ले लीजिए, फूल वाला 2 लौंग आपको लेनी है। लौंग हमेशा जोड़े में चढ़ाया जाता है तो 2 लौंग आप ले लीजिए। इसके बाद देखिए एक इलायची आपको लेनी है, आप चाहे तो एक फूल डाल सकते हैं, ये संपूर्ण रूप से ऑप्शनल है। और इसके ऊपर थोड़ी सी हल्दी और कुमकुम भी आप डाल सकते हैं। इसके बाद देखिए ये सारी चीज़ें मैंने घट में डालने के बाद ये पंचपल्लव इसमें लगा दिया है।
इसके बाद आपको इस तरह का एक नारियल लेनी है जटा वाला, और जिसको हिला के आपको देखनी है कि इसमें पानी है कि नहीं है। अगर बिना पानी का है तो वो यूज़ मत कीजिए, जिसमें पानी है उसी का यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से नारियल को रखा है। कई जगह पे नारियल को सुला के रखा जाता है। नारियल का जो फेस है वो अपनी तरफ करके और कई जगह पे इस तरह से रखा जाता है। अगर आपके पास इस तरह से माता का फ़ोटो या मूर्ति है तो आप इसको भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लगा दिया है। और घट को इस दिन बहुत बढ़िया तरीके से सजाया जाता है। तो मैंने देखिए यहाँ पे माता का मुख लगा दिया है और उसके बाद एक जो साड़ी लहंगा आता है रेडीमेड वो भी पहना दिया है और ऊपर से मैं चुनरी लपेट दूँगी। तो ये जो घट है इसको इसी तरह से सजाया जाता है। कोई कोई बहुत अच्छी तरह से गहनों के साथ सजाते हैं और इन्हीं के माता लक्ष्मी के स्वरूप मानकर पूजा किया जाता है। कहते हैं कि अगहन महीने की गुरुवार के दिन जो भी माता लक्ष्मी की पूजन करते हैं उनके घर में धन धान्य की कमी कभी नहीं होती है। माता लक्ष्मी केवल मात्र धन धान्य का देवी नहीं है, ये आपके घर में सर्वथा सुख शांति समृद्धि लाती है। इसके बाद सबसे पहले हम गणेश जी की स्थापना पूजा करेंगे। बिना विघ्नहर्ता गणेश जी की पूजा किए बिना कोई भी पूजा संपूर्ण नहीं हो पाती है। गणेश जी को स्नान कराए, आप चाहे तो पंचामृत स्नान करा सकते हैं या साधारण शुद्ध जल से स्नान कराए। इसके बाद मूर्ति को अच्छे से पोंछ ले और चावल का जो हमने आसन लगाया था उसमें गणेश जी को विराजमान करें। फिर हम उनको वस्त्र स्वरूप कलावा चढ़ाएंगे, जनेऊ चढ़ाएंगे। आप चाहे तो भगवान श्री विष्णु को शरण करते हुए उनको भी कलावा और जनेऊ चढ़ा सकते हैं। आपके पास मूर्ति है तो आप पूजा भी कर सकते हैं। इसके बाद रोली से हम तिलक कर लेंगे, माँ को तिलक करेंगे, गणेश जी को तिलक करेंगे और साथ में जो हमारा दीपक प्रज्वलित किया है उनको भी तिलक करेंगे। गणेश जी को आप लाल फूल चढ़ा सकते हैं या आपके पास जो भी फूल है, दुर्वा घास है, इन सभी चीज़ों को गणेश जी को चढ़ाया जाता है। माँ को भी हम फूल अर्पण करेंगे और इसके बाद हम धूप दिखाएंगे। तो पंचोपचार पूजा हमें ज़रूर करनी चाहिए। सबसे पहले सुगंधी चंदन वगैरह अर्पण करेंगे, फिर फूल अर्पण करेंगे, फिर धूप दिखाएंगे, दीप दिखाएंगे, फिर नैवेद्य देखेंगे। तो इसी तरह से भगवान के पंचोपचार पूजा की जाती है। माता लक्ष्मी के लिए अगर आपके पास गुलाब के फूल है या कमल के फूल है तो आप ज़रूर चढ़ाएं। अगर गुलाब का कमल का फूल नहीं भी मिलता है तो जो भी फूल अवेलेबल आपके पास है उन फूलों को आप चढ़ा सकते हैं। अब देखिए इस पूजा में धान अति अवश्य रखा जाता है और इसी से चावल होता है। तो आप जिनको भी धान नहीं पता आप देख लो, इस तरह से धान हमने भर के रख दिया। धान रखने का एक ही महत्व होता है कि हमारे घर में धन धान्य खाने पीने की कोई भी चीज़ों का कभी भी कमी ना हो। घर में खाना पीना कभी कमी नहीं होना चाहिए। धान के जिस पात्र में मैंने रखा उसको पूजा कर लेंगे, थोड़ी सी हम टीका लगाएंगे, फूल चढ़ा देंगे।
इसके बाद देखिए माता लक्ष्मी की चरण की सेवा इस दिन विशेष रूप से किया जाता है। तो मैंने एक थाल लिया, इसके ऊपर फूलों की आसन लगाऊंगी और आप चाहे तो दिवाली के टाइम पे जो चरण का स्टिकर आता है उनकी पूजा कर सकते हैं। किसी भी कागज़ के ऊपर माँ लक्ष्मी का एक आलता से या तो फिर रोली से चरण बनाकर उनकी भी पूजा कर सकते हैं। मेरे पास माँ लक्ष्मी के इस तरह का चरण है तो मैंने यही चरण यहाँ पे रखा है और इनकी ही पूजन मैं करूँगी। माता लक्ष्मी को सुंदर सजा हुआ चीज़ें बहुत पसंद आता है तो हम चरण को भी थोड़ा सा सजा देंगे। कोशिश करें आपके पास जो भी सामग्री है उसे से आप भव्य तरीके से चौकी को और माता लक्ष्मी को सजा पाएंगे। तो देखिए मैंने भी यहाँ पे माँ लक्ष्मी के चरण के चारों तरफ फूल रखा है और आप चाहे तो थोड़ी सी इत्र भी लगा सकते हैं। अब इसमें रोली से हम टीका कर देंगे। हे माँ लक्ष्मी, मेरे घर में आप स्थायी रूप में हमेशा हमेशा के लिए वसवास करें। भगवान गणेश जी के साथ, भगवान श्री विष्णु नारायण के साथ आपका वसवास हमारे घर में हमेशा ही रहे। आपका आशीर्वाद सदा सर्वदा हमारे परिवार के ऊपर रहे। इसके बाद आप सभी भगवान को धूप दिखा दीजिए, चरण को भी धूप दिखा दीजिए। और इसके बाद जो फल है, फलों में सीताफल माता को बहुत प्रिय होता है। सीजनल फल में भी आता है, बाज़ार में भी बहुत मिलते हैं। कोई एक सफ़ेद चीज़ों का भोग आपको ज़रूर लगाना चाहिए, मीठा। तो आप कुछ भी नहीं है तो बतासा लगा सकते हैं, रामदाना लगा सकते हैं, खीर बना सकते हैं। तो सफ़ेद मीठे का भोग आपको ज़रूर लगाना है। आप चाहे तो कोई सफ़ेद मिठाई, मवा खीर का भी मिठाई भी लगा सकते हैं। इसके बाद हम आरती करेंगे। बहुत जगह पे माँ लक्ष्मी की आरती नहीं की जाती है, तो आपके यहाँ पे जो भी नियम है आप उस तरह से देख लीजिएगा। हमारे यहाँ पे माँ लक्ष्मी की आरती गाई जाती है, किया जाता है, तो मैं यहाँ पे आरती करके दिखा रही हूँ। सबसे पहले आप गणेश जी की आरती कर लीजिए और उसके बाद माँ लक्ष्मी की आरती कीजिए। और इसके बाद देखिए अगर आचमनी पात्र नहीं है तो कोई बात नहीं, हाथ में थोड़ी सी जल लेके तीन बार घुमा लेंगे और इसी तरह से चीज़ों को जो हमने आरती किया उनको शांत कर लेंगे। हाथ जोड़ करके पूजा में रही कमी के लिए क्षमा प्रार्थना हमें ज़रूर कर लेनी चाहिए। तो देखिए माता लक्ष्मी की अगहन महीने में पूजन इस तरह से किया जाता है। आप इस पूजा को सवेरे कर सकते हैं, लेकिन नॉर्थ इंडिया मतलब उत्तर भारत में सबसे ज़्यादा इस पूजा का महत्व होता है शाम के समय। तो शाम के समय इस पूजा को की जाती है। घर के मुख्य द्वार में सबसे पहले दहलीज पूजन होती है, माता लक्ष्मी के चरण बनाया जाता है। उसमें पूजन होने के बाद घर में चौकी लगाकर माता लक्ष्मी की विशेष पूजन किया जाता है। इस समय आपने आपको कम से कम एक माला का जप जरूर करनी चाहिए। माला जप पाठ करना बहुत महत्व रखते हैं, तो आप माला जप जरूर कर लीजिए। लक्ष्मी पूजा के जो पूजा होती है इसमें पाठ विशेष होता है। आप चाहे तो कनक धारा स्तोत्र पढ़ सकते हैं, श्री सुक्तम पढ़ सकते हैं, आप चाहे तो माँ लक्ष्मी की पांचाली पढ़ सकते हैं, या आपके भाषा में जो भी पढ़ा जाता है, आपके यहाँ पे जो भी नियम है, जो भी मंत्र को आप सिद्ध करना चाहते हैं उस मंत्र को कम से कम एक माला, चाहे तो आप ग्यारह माला भी जप कर सकते हैं अगर आपके पास समय है या इतना संभावना है तो आप ग्यारह माला भी जप कर सकते हैं। अगर संभव नहीं है तो कम से कम एक माला का जप आपको जरूर करनी चाहिए।
पूजा के बाद जब भी आपको समय मिले, सुबह या शाम को, आपको व्रत कथा एक बार जरूर पढ़नी चाहिए। तो देखिए महालक्ष्मी व्रत कथा का बुक आता है और इसमें ना इस तरह का जो बुक होता है, देखिए इस तरह का बुक में पीछे श्री यंत्र बना हुआ रहता है। मैंने इस पूजा में अलग से आपको नहीं दिखाया, लेकिन आपके मंदिर में अगर श्री यंत्र आपने रखा है, लक्ष्मी कौड़ी रखा है, तो उन सभी चीज़ों का आप पूजा जरूर करें। यहाँ पे देखिए व्रत कथा का जो बुक है वो मैंने ले लिया है, हाथ में एक फूल लिया है और माता लक्ष्मी की व्रत कथा, चाहे तो आप सबसे अच्छा रहता है कि घर के सभी मेंबर कम से कम व्रत कथा जब पढ़ाई कर पढ़ रहे हैं उस वक्त एक साथ होकर हाथ जोड़ करके बैठ जाए, कंबल के आसन बिछाकर, और व्रत कथा को सभी लोग सुने। इससे घर का एक मंगल होता है, घर में एक प्रॉस्पेरिटी रहती है और काफ़ी अच्छा माना जाता है। व्रत कथा होने के बाद बुक को यहीं रख देते हैं और साथ में फूल भी हम बुक के सामने छोड़ देंगे। मैं बृहस्पतिवार दिन इस तरह का जो लक्ष्मी जी की व्रत कथा और पांचाली आती है, ये बंगाली में है, मैं ये पढ़ती हूँ। ये बुक दिखाने का एक ही मकसद है मेरा कि आपके भाषा में, आपके यहाँ पे जो भी मंत्र बुक पढ़ा जाता है आप उस चीज़ को फॉलो करें, उस चीज़ को पढ़ें, किसी का देखा देखी नहीं, अपना जो आपका जो घर का नियम है उस हिसाब से माँ लक्ष्मी की पूजन करें। तो देखिए आज का वीडियो आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना। अच्छा लगे तो please like share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को हरे कृष्णा, राधे राधे, बाय बाय।